रह्मान रहीम शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेर्बान नहाइत रहें वाला है तो प्यारे बच्चो हम वावल्स कर रहे हैं तो आज हम प्रैक्टिस करेंगे शॉर्ट वावल्स एक ही आपको याद होगा did you remember the sound of a in ant jam and black this sound is called the short sound के आपको याद होगा कि आपने कुछ short vowels की sounds पढ़ी होंगी प्रैक्टिस कर लेते हैं जैसे ant आप मेरे साथ बोले ant apple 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 jam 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 cat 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 black black आप देख रहे हैं कि इन सब में यह जो है वो short vowel के तौर पर इस्तमाल हुआ है read these words aloud and listen to the short a sound in them आप मेरे साथ आप मेरे साथ अलफास को उंटी आवास में पढ़ें और शौर्ट वावल की आवास को सुनें हम हम कुछ मजीद प्रैक्टिस करेंगे और आप देख रहे हैं कि इसमें सिंबल इस्तमाल हुआ है शौर्ट वावल साउंड का यह क्या है when आप देख रहे हैं कि यहां पर सेंटर में वावल इस्तमाल हुआ है उसके उपर सिंबल है शौर्ट साउंड का यह क्या है हैंड आप भी मेरे साथ बोलें हैंड हैंड और इसमें ए जो है उसके उपर ऐसा शौर्ट वावल इस्तमाल हुआ है यह क्या है स्टैम स्टैम आप देख रहे हैं सुन रहे हैं कि इसमें जो ए को जिस तरह से पढ़ते हैं उससे साउंड उसकी फरक है हैंड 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 ह लोहे कि सिलाखों को बार कहते हैं बार आप देखें कि यहाँ पे भी एक short vowel के तौर पे sound दे रहा है बार इसको कैसे पढ़ेंगे pant आप देखें कि यह भी short vowel sound है एक ही यह क्या है match आपको पता है कि दो टीमों के दर्मियान match होता है और इसमें भी एक ही sound जो है वो short vowel के तौर पे आ रही है फिर है travel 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 कहते हैं सफर करने को और यहाँ पे भी आप note करें कि जो short vowel एक ही sound आ रही है फिर है thanked आपको कोई आप से अच्छा से लूप करें तो आप उसका शुक्रियाद आ करते हैं thanked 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 यह क्या है add add इसमें भी एक as a short vowel के sound दे रहा है यह है lamp lamp आप देख रहे हैं कि यहाँ पे भी एक ही sound short vowel की है फिर है stand stand यहाँ पे भी आप देखें कि एक ही sound जो है वो short vowel की है happen किसी चीज का वकू पजीर होना happen आप देखें कि यहाँ पे भी a की short vowel sound है तो प्यारे बच्चों कोई चीज खुद बहुद नहीं होती success in life is not about luck it is about managed thoughts focused attention and deliberate action जिंदगी में काम्याबी का तालुक इसमत से नहीं बलके आपकी सोच आपके अमल और आपके focus होने से है the secret to success is काम करो मेंनत करो keep working काम करते रहो रुको मत तो फिर काम्याबी हासल होगी yes scratch scratch कहते हैं खुजली करने को फारच करने को अब इसमें भी देखिए कि scratch में a जो है उसकी short vowel sound इस्तमाल हुई है rearrange these letters to make six new words with the short a sounds ये आपके सामने कुछ spellings है जो के rearrange करके आपको सही तरीके से लिखने है जैसे ये क्या है इसके spelling क्या लिखे हुए है ये है pen आपने वीडियो यहां पे stop करें अपने copy pencil पे correct spelling लिखें फिर उसके बाद इसको देखने है ये pen आप देखने हैं यहां पे भी a is sound like a short vowel ये है jacket अब यहां पे आपने इनी letters को rearrange करना है वीडियो यहां पे stop करें और फिर इसको meaningful बनाएं तो ये है jacket यहां पे भी a vowel के तोर पे इस्तमाल हो है short vowel और ये क्या है apple apple के spelling भी आपने सही करने है वीडियो यहां पे stop करें खुद से लिखें सोच कर और फिर आगे चलते हैं apple ये apple के सही spelling है और यहां पे भी a as a short vowel sound दे रहा है ये क्या है bag bag अब आपने इसके spelling सही करने है वीडियो यहां पे stop करें उसके बाद हम आगे सही spelling देखते है bag यहां पे भी a short vowel sound भे रहा है ये है whale whale वीडियो यहां पे stop करें whale के letters को rearrange करें whale तो यह है whale इसमें short vowel a की sound है फिर है hat आप इसके spelling भी सही करके लिखें hat वीडियो यहां पे stop करें hat शाबाश आप गुड़ आपने भी ऐसे लिखे होंगे hat प्यारे बच्चों आपने देखा वोई spelling हैं लेकिन तर्टीब से उनका कोई meaning भी मनता इसी तरह अगर जिंदगी बे तर्टीबी हो तो शक्सियत मस्थ हो जाती है अपनी शक्सियत को निखारें अपनी जिंदगी में तर्टीब पैदा करें तर्टीब आगे जुक जाएं अपने माबाद से तालुकात अच्छे करें اللہ کا ذکر کریں قرآن जी तर्जमे के साथ पढ़े और उसके बाद दूसरों की मदद करे वालेंटरी चैरिटी के कामों में हिस्सा ले और दौाबों ज्यदा मांगें इस तफ़ार करें और मस्ज़ जाया करें और वहां पे वक्त गुजारा करें प्यारे बच्चे उमीदे आपको सबक पसंद आया होगा इस चैनल को सबस्क्राइब करें इस वीडियो को लाइप और शेयर करें